हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब लोग अच्छे होंगे और जो लोग अच्छे नहीं हैं उनके लिए मेरी दुआ है कि जल्द से जल्द वो ट्रीटमेंट लें और अच्छे हो जाएं। Achalasia Cardia जो कि एक स्वॉलोइंग डिसऑर्डर है जिसमें ये लोअर स्फिंक्टर मसल की टाइटनेस वजह बनती है फूड के रुकने की, अटकने की, अंदर ना जाने की, और इसको लूज़ कर दिया जाता है सर्जिकल मेथड से। और सर्जरी दो टाइप की होती हैं, HM और POEM, जिस पर मैं बात कर चुका हूँ पहले से ही, दोनों वीडियोज़ हैं। और आज हम बात करेंगे Pneumatic Balloon Dilation, जो कि एक non-surgical method है। जो लोग सर्जरी से बचना चाहते हैं उनके लिए ये बहुत बढ़िया वीडियो है। Non-surgical method दो हैं, ये non-surgical method दो हैं, दोनों में से जो सबसे ज़्यादा बेस्ट है, सबसे बढ़िया वाला, वो Pneumatic Balloon Dilation है, जिसको शॉर्ट में PD बोलते थे। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि क्या है Pneumatic Balloon Dilation और इसके क्या रिजल्ट्स हैं, Process क्या है, कैसे होता है ये, और इसके क्या आउटकम्स हैं और क्या उम्मीद लगा सकते हैं, Complications क्या क्या हैं और इससे किसके लिए ये बढ़िया रहेगा, ये भी हम जानेंगे। और इसका Comparison करेंगे सर्जरी से कि क्या क्या फ़र्क है, उससे आप एक नतीजा निकाल सकते हैं, आप एक कंक्लूजन निकाल सकते हैं। तो इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि Pneumatic Balloon Dilation है क्या। Pneumatic Balloon Dilation के अगर आप लफ्ज़ों पे गौर करें तो आप देखेंगे कि न्यूमेटिक का मतलब होता है कोई भी कोई भी एक ऐसा टूल जिसको जिसमें मौजूद हवा की मदद से प्रेशर का इस्तेमाल किया जाए तो उसको न्यूमेटिक बोल सकते हैं। एक एडजेक्टिव की तरह है ये कि जैसे कोई टायर है तो टायर में भी हवा का प्रेशर का इस्तेमाल किया जाता है तो उसको न्यूमेटिक टायर बोल सकते हैं। इसी तरह से एक, एक और टूल है या कोई टेक्निक है तो उसको न्यूमेटिक बोल सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये टेक्निक है डायलेशन। डायलेशन मतलब फैलाना। ये जो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है स्फिंक्टर, इसको फैलाया जाता है बलून की मदद से, और बलून के अंदर मौजूद है हवा, और हवा से बनता है प्रेशर, वही उसको लूज़ करता है, तो इसलिए इसको बोला गया है कि Pneumatic Balloon Dilation. Pneumatic Balloon Dilation के लिए जो बलून आते हैं वो बलून अलग अलग किस्मों के आते हैं, अलग अलग मैन्युफैक्चर की तरफ से, अलग अलग वैरायटीज़ वैरायटीज़ में। और इसमें मेनली तीन लेंथ Achalasia Cardia में इस्तेमाल ज़्यादातर होती हैं। एक थर्टी एम एम का होता है जो डायामीटर होता है, और एक थर्टी फाइव एम एम का डायामीटर होता है एक बलून का, और एक बलून और है जिसका डायमीटर होता है फोर्टी एम एम। ये तीन टाइप के Achalasia Cardia में खुसूसन इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिसमें balloon dilation technique का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि जैसे स्क्लेरोडर्मा एक प्रॉब्लम है, इसोफेजाइटिस है, और इसके अलावा कैंसर में भी इस्तेमाल होता है, और दीगर बहुत सारी प्रॉब्लम्स ऐसी हैं कि जिसमें balloon dilation का इस्तेमाल होता है, balloon dilation technique का इस्तेमाल होता है। उसमें जो होता है उसमें ट्वेंटी एम एम वाला चल जाता है, मतलब दो सेंटीमीटर, और लेकिन Achalasia Cardia में थर्टी एम एम यानी कि तीन सेंटीमीटर तो मिनिमम होता ही है इस्तेमाल, जिसका डायमीटर तीन मतलब तीन इतना फैल जाएगा वो, तीन सेंटीमीटर कितना होगा इतना।
और इससे ज़्यादा अगर इससे काम नहीं बनता है तो फिर नेक्स्ट सेशन होगा जिसमें थर्टी फाइव एम एम, फिर उससे नेक्स्ट फोर्टी एम एम। और इसमें कैसे होता है, ये होता ही ऐसा है कि पहले एंडोस्कोपी करते हैं गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट, और फिर उसको बलून को भेजते हैं, गाइड वायर होता है एक, उसकी मदद से बलून को उस जगह फिट कर देते हैं कि जहाँ पे टाइटनेस होती है, और मतलब उसके बिल्कुल दरमियान में, उसके बिल्कुल बीच में फ़िट कर देंगे। और सही जगह फ़िट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, इस पे भी डिपेंड करता है कि क्या आउटकम निकलेगा, कितनी अच्छी क्वालिटी मिलेगी आपको इसके रिज़ल्ट की। तो सही जगह फ़िट करना ज़रूरी होता है। सही जगह उसको फ़िट करेंगे किसकी मदद से, उसको देखते रहेंगे फ्लोरोस्कोपी की मदद से। फ्लोरोस्कोपी मतलब ये है कि जैसे एक्सरे होते हैं, तो एक्सरे का वीडियो फिल्म समझ लीजिए आप, वीडियो फिल्म कि कंटिन्यूसली एक्सरे पिक्चर्स दिखती रहती हैं, उससे देखता रहता है कि कहाँ पहुँचा कहाँ पहुँचा, सही जगह से पहुँच जाता है। उसके बाद फिर नेक्स्ट Process शुरू करते हैं वो, इसको प्रेशराइजेशन की, इसमें एयर डालते हैं, एयर डालते हैं, बाहर से एयर डालेंगे, अंदर वो फिट हो चुका है। अब जब एयर उसके अंदर डालेंगे तो वो डायलेट होगा, balloon dilation. जब वो खुद डायलेट होगा तो एसोफेगस को वो चीरेगा। एसोफेगस, जब एसोफेगस का मतलब एसोफेगस पूरा एसोफेगस नहीं, ये जो लोअर स्फिंक्टर है यही वो टाइट है, यही वो टाइटनेस है कि जहाँ पर यहीं पर है वो टाइटनेस की जिसकी वजह से खाना जो है ब्लॉक हो रहा है, वो जा नहीं पा रहा है पेट में। तो जब उसको डायलेशन जब शुरू करते हैं तो बलून जब फैलता है तो उसको चीरता है वो, तो ये है वो टेक्निक कि जिसकी वजह से वो लूज़ हो जाता है। कभी कभी ऐसा होता है कि, बल्कि ज़्यादातर ऐसा होता है कि ज़्यादातर मतलब बहुत ज़्यादा ऐसा होता है कि बार बार करवाना पड़ता है, एक बार में नहीं होता काम, बार बार कराते रहो कराते रहो कराते रहो, यही इसमें चक्कर रहता है इसका Pneumatic Balloon Dilation का। खैर Complications हैं, अभी बात करेंगे Complications पर भी। तो इसको इस तरह से चीरा जाता है। उसके बाद फिर जब हो जाता है सेशन कंप्लीट तो उसके बाद निकाल देते हैं बलून को। बलून को निकालने के बाद फिर एंडोस्कोपी फिर करते हैं और फिर चेक करते हैं कि कहीं पर कोई नुकसान तो नहीं हुआ है, कहीं कुछ गलत तो नहीं हो गया है। और सब कुछ अगर सही मिलता है फिर मैनोमेट्री करते हैं, मैनोमेट्री करके देखते हैं प्रेशराइजेशन, प्रेशर वगैरह नॉर्मल हुआ है या नहीं हुआ। अगर नहीं हुआ है, वहीं के वहीं टाइटनेस बनी हुई है या उतनी कम नहीं हुई है, तो फिर नेक्स्ट सेशन रखेंगे, और इस तरह से चलता रहता है मामला। फिर कुछ टाइम बाद अगर वापस से रिकर दोबारा से रिपीट हो जाता है, वही वो तो होना ही है, क्योंकि परमानेंट सोल्यूशन तो कोई भी नहीं है इसका। फिर जब बाद में हो जाता है तो फिर उसके बाद फिर डॉक्टर दोबारा से Pneumatic Balloon Dilation के लिए बोलते हैं। कोई कॉम्प्लिकेशन अगर हो जाती है तो सर्जरी करनी पड़ जाती है। कॉम्प्लिकेशन की हम बात करें तो कॉम्प्लिकेशन में सबसे ज़्यादा कॉमन और सबसे ज़्यादा जो मेन कॉम्प्लिकेशन होती है वो है इसमें Perforation, मतलब टीयरिंग, उसका फटना।
अगर उसमें कभी होल भी हो सकता है, एसोफेगस में होल हो सकता है, फट सकता है, तो ये बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेशन हो जाती है। हालांकि अगर छोटी मोटी हुई है Perforation तो वो इतना है कि वो एंटीबायोटिक से कवर कर लेते हैं डॉक्टर्स। बस बड़ी कॉम्प्लिकेशन अगर हो जाती है तो फिर सर्जरी करनी पड़ती है वापस से, मतलब दोबारा सर्जरी, मतलब एंड the and जाना सर्जरी की तरफ ही पड़ता है। तो रिस्क इसमें रहता ही है। ज़्यादातर गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट इंतज़ाम होता है वहाँ पे सब, ज़्यादातर सर्जरी का भी इंतज़ाम होता है, क्योंकि उन्हें भी पता है कि कॉम्प्लिकेशन अगर ये Perforation हो गई ज़्यादा तो फिर सर्जरी के लिए सब कुछ तैयार रहता है। इसके अलावा छोटी मोटी Complications भी हैं जो कि गर्ड की प्रॉब्लम हो जाती है, तो उसके लिए फिर वही एंटीबायोटिक, एंटी रिफ्लक्स, ये सब मेडिसिन चलती रहती हैं। और कुछ लोग रिफ्लक्स भी, रिफ्लक्स के लिए रैप लगवा लेते हैं, फंडोप्लिकेशन करवा लेते हैं, तो उससे भी रिलीफ मिल जाता है। इसके अलावा Bacteremia है, एसोफेजाइटिस है, ये कुछ Complications और हैं जो इसमें हो सकती हैं। जब ये Process कंप्लीट हो जाता है तो वो चेक कर लेते हैं, सबसे पहले तो अंदर से चेक कर लेते हैं कि भाई कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है, और फिर अंदर सब कुछ सही मिलता है तो फिर उसके बाद सिम्टम देखे जाते हैं, सॉल्विंग वगैरह चेक की जाती है कि सही से खाना जा रहा है नहीं जा रहा है। तो सिम्टम अगर कोई नहीं होते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है तो फिर घर भेज दिया जाता है। उसके बाद फिर फॉलोअप चलता रहता है कि कोई प्रॉब्लम होती है तो फिर जाते हैं। कोई कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ टाइम बाद पता चलता है कि यार ये तो प्रॉब्लम कर रहा है, उस टाइम तो नहीं पता चल रहा था, तो फिर डॉक्टर फिर चेक करते हैं और फिर उसको ठीक करते हैं अगर कोई प्रॉब्लम मिलती है तो। Complication में यह है कि ये ऐसा ऐसा देखा गया है, ऐसा मैंने पढ़ा है कि अगर कोई बेस्ट डॉक्टर भी अगर कर रहा है, मतलब बहुत ही बेहतरीन एक्सपीरियंस डॉक्टर भी अगर ये कर रहा है डायलेशन, तब भी कॉम्प्लिकेशन के चांसेस हैं। दूसरी बात यह है कि अगर इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि 500 इंडोस्कोपी से अगर कम की हुई है किसी गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट ने, तो जितने ज़्यादा 500 से कम कर रखे होंगे उसने प्रोसीजर, उत, उतना ही ज़्यादा चांसेस हैं Complications के। एक और इसमें नेगेटिव पॉइंट है जो कि खुद ना खास्ता Pneumatic Balloon Dilation कराया और वो बिगड़ गया और प्रॉब्लम हो गई, Perforation ज़्यादा हो गई, तो अब जो सर्जरी होगी, भाई अब तो सर्जरी रिकमेंड करेंगे डॉक्टर क्योंकि वो बिगड़ गया मामला, तो सर्जरी अब जो होगी तो सर्जन के लिए वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगी, मतलब सर्जन के लिए मुश्किल हो जाएगी सर्जरी करना, कर तो लेंगे वो, और हो सकता है कि आउटकम भी अच्छा निकले, लेकिन आउटकम के रेट भी जाहिर सी बात है घटेंगे। जब सर्जन को मुश्किल आएगी उसको स्फिंक्टर को पहचानने में, जब मुश्किल आएगी तो जाहिर सी बात है आउटकम पे भी असर पड़ सकता है। तो एक जो कि ये आपको पहले से ही पता होगा, मैं बता भी चुका हूँ वीडियो में कि जैसे Heller Myotomy है तो इसको तो गोल्डन स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट कहा जाता है, लॉन्ग टर्म रिलीफ इससे मिलता है। तो एक ऐसा Process जिससे लॉन्ग टर्म इफेक्ट मिलता हो, उसकी रिजल्ट को, उसकी क्वालिटी को आप घटाएं सिर्फ उसकी वजह से कि जिसका long term effect, long term relief जिसका चांसेस भी कम है, कि मतलब कितना चलता है ये। मैंने भी देखा, लोगों से बात की, डॉक्टर से पूछा, तो उसमें मैंने यही देखा, यही मैंने कंक्लूजन निकाला कि कुछ महीने चलता है। हालांकि ऐसा नहीं है कि हमेशा, कभी ऐसा भी होता है कि सालों सालों चलता है, लेकिन ऐसा बहुत कम होता है, बहुत लकी लोग होते हैं। ऐसा समझ लीजिए अगर साल भर से ऊपर, जितना ज़्यादा साल भर से ऊपर चलेगा किसी का Pneumatic Balloon Dilation, उतना ही ज़्यादा वो लकी है। लेकिन ज़्यादातर जो होता है वो कुछ महीने ही होता है, तीन महीने, छः महीने, आठ महीने, एक साल के अंदर प्रॉब्लम हो जाती है, दोबारा से Achalasia, दोबारा से प्रॉब्लम वही सेम। Preparation के लिए यह है कि Preparation में भाई जब आप जाएंगे तो जाने से छः घंटे पहले खाना पीना आपको बंद कर देना है, क्योंकि जो इस पर जो प्रोसीजर होगा तो उनको इसोफेगस एकदम क्लीन चाहिए, साफ़ सुथरा एकदम क्लीन, कोई इसमें फूड पार्टिकल वगैरह नहीं चाहिए। तो जितना ज़्यादा क्लीन होगा उतना ही सही है। तो उनको क्लीन चाहिए, इस वजह से खाना पीना बंद कर देंगे। Expectations क्या करें आप इसमें, क्या उम्मीद लगा कर जाएँ, अगर जा रहे हैं तो क्या उम्मीद लगाएं जाने से पहले? उम्मीद ये लगाइए कि देखिए तीन चार महीने तो आप अच्छी उम्मीद लगाइए, कुछ महीने तो आप अच्छी उम्मीद लगाइए कि आपको रिलीफ मिलना मिलना है, अगर अच्छे हाथों से ये डायलेशन हुआ है तो, तो कुछ महीने रिलीफ तो मिलना ही है। लेकिन कुछ महीने बाद, जैसे तीन से छः महीने के बाद आप बुरा बुरा सोचिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ बुरा ही होगा, दुआ है मेरी अच्छा हो, लेकिन अगर भी हम बुरा सोचते हैं और अच्छा होता है तो हमें अच्छा लगता है। अच्छा क्या लगता है, बल्कि अगर आप कभी आप बुरा सोच रहे हैं तो आप क्या करेंगे, अपने आप को तैयार रखेंगे बुरे के लिए, और खुदा ना खास्ता बुरा ही हो जाता है तो कम से कम आप उसको फेस करने के लिए तैयार हैं, उसका सामना करने के लिए। लेकिन अगर आप अच्छा सोचें तो आप उस हद तक अपने आप को रेडी नहीं करेंगे बुरे के लिए, और बुरा हो गया तो आप रेडी हैं नहीं तो फिर अच्छे से हैंडल नहीं कर पाएंगे। इसलिए बुरा बुरा सोचेंगे तो अपने आप को तैयार रखेंगे। तो सर्जरी से अगर आप कंपेयर करें, अगर आप Complications को देखेंगे तो दोनों तरफ कॉम्प्लिकेशन सेम ही है। ऐसा नहीं है कि Heller Myotomy में या POEM में Perforation के चांस नहीं है, और या फिर ऐसा नहीं है कि उसमें गर्ड के प्रॉब्लम नहीं है, उसमें भी है, गर्ड की प्रॉब्लम भी हो जाती है और चांसेस हैं भी बराबर बराबर। बस हाँ यह है कि Heller Myotomy में अगर आपने फंडोप्लिकेशन करा ली तो उससे आपके गर्ड के चांसेस कम हो जाते हैं। इसके अलावा Perforation के चांस उसमें भी हैं, गर्ड के चांस भी वही हैं, और बाकी के जो दीगर Complications हैं कोई भी उसमें भी हो सकती है। लेकिन सबसे मैंने क्यों कराया था Heller Myotomy, मैंने Pneumatic Balloon Dilation के लिए बड़ा टाइम लगाया था सोचने के लिए कि यार काश इसके लिए कुछ ऐसा मुझे मिल जाए कि सुकून मिल जाए कि हाँ यार ये करा लेता हूँ। बहुत पूरी पूरी कोशिश की थी मैंने, लेकिन in the end Heller Myotomy मैंने कराई क्योंकि मैंने Comparison करके जो कंक्लूजन निकाला वो ये था। क्यों निकाला, क्या क्या पॉइंट देखिए, अगर आप देखें तो Pneumatic Balloon Dilation में डॉक्टर के पास उतना कंट्रोल नहीं होता जितना कंट्रोल Heller Myotomy में, इन माई ओपिनियन। ये ये मैं कोई मेडिकल स्टूडेंट नहीं हूँ, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, मैं तो बस अपना स्टडी जो मैंने की अपनी सोच बता रहा हूँ। तो मैंने Heller Myotomy इसलिए यूज़ की, मैंने मैंने देखा कि इसमें अगर आप देखें तो कंट्रोल उतना नहीं है। फॉर एग्ज़ाम्पल मेरी शर्ट है, ये शर्ट है, ये मेरे बहुत ज़्यादा टाइट हो गई है, मुझे इसको लूज़ करना है। तो लूज़ करने के दो तरीके हैं। एक तरीका तो यह है कि मैं यहाँ से एक कट लगाऊँ, जो कि मायोटॉमी कहलाई, कट लगाता हूँ शर्ट पे इस इस साइड से, और यहाँ पे एक कपड़ा लगा देता हूँ, सी देता हूँ उसे, तो ये क्या हो जाएगी, ये थोड़ी सी लूज़ हो जाएगी। और एक तरीका यह है कि मैं इसको शर्ट को दोनों तरफ से पकड़ के खींचूँ, या एक अंदर इसके बलून डाल के बलून को प्रेशराइज़ करूँ और ये चिरे। तो आपको क्या अच्छा लगेगा बताइए, कौन सी टेक्निक अच्छी है इस शर्ट के लिए? चीरना सही रहेगा इसको, या फिर एक कट लगा के सिलना ठीक रहेगा? भाई क्वालिटी पर इफेक्ट ना पड़े ना, तो इस बात का ध्यान रखना है। इसलिए बस मुझे ये लगा कि यही ठीक है, मायोटॉमी सही है। एक तो ये हो गया। दूसरी बात ये भी था कि balloon dilation कराने से, balloon dilation के बाद सर्जन को प्रॉब्लम आ सकती है, प्रॉब्लम मतलब मुश्किल आ सकती है सर्जरी करने में। एक ये भी था। एक ऐसी Process कि जिसमें लॉन्ग टर्म रिलीफ मिलने के चांसेस लो हैं, उसके खातिर एक ऐसी Process को डिफ़िकल्ट बनाना कि जिसके लॉन्ग टर्म रिलीफ के चांसेस हाई हैं, ये तो कोई अक्लमंदी नहीं थी मेरे लिए। तो इसलिए मैंने उसे चूज़ किया कि नहीं, कि जिसके मतलब जिसमें कम चांस हैं, अच्छे रिजल्ट के कम चांसेस हैं, उसके खातिर उसको क्यों मुश्किल बनाना कि जिसमें चांसेस ज़्यादा हैं लंबे अरसे तक के लिए रिलीफ के। इसलिए मैंने फ़र्स्ट ट्रीटमेंट यही चुना था। दूसरी बात ये कि एक बार मतलब जब उस वक्त तो मैं बहुत ही ज़्यादा परेशान था, जब फ़र्स्ट ट्रीटमेंट के लिए मैं जिद्दोजहद कर रहा था कि क्या कराऊँ क्या कराऊँ, तो उस वक्त एक भैया से बात हुई थी, तो एक उन्होंने बहुत अच्छा सजेशन मुझे दिया था। उन्होंने मतलब एक बात मुझसे कही, उन्होंने उन्होंने कहा कि ये बताओ कि Achalasia Cardia का कोई परमानेंट सोल्यूशन तो है नहीं, तो अब हमें ज़िंदगी भर इन ट्रीटमेंट पर जीना है, और इसमें सर्जिकल मेथड है और एक non-surgical method है, कभी ना कभी तो सर्जरी करानी है ना, तो फिर सर्जरी को एक्सेप्ट तो करना ही पड़ेगा पहली बात तो, क्योंकि कभी ना कभी तो करा, आज नहीं चलो आज अवॉइड कर दोगे, कल के दिन लाइफ इतनी बड़ी है, क्या मालूम कितनी बड़ी है, लेकिन सर्जरी कभी तो करानी पड़ेगी। ये बार बार डायलेशन ही होता है, कितना फाड़ोगे उसे डायलेशन से चीरते चीरते, कभी तो सर्जरी होगी। तो पहली बात तो एक्सेप्ट कर लो, और जब तुमने एक्सेप्ट कर लिया सर्जरी को, तो फिर उसे फर्स्ट ट्रीटमेंट क्यों ना ले लिया जाए, जिसका लॉन्ग टर्म रिलीफ के चांसेस हाई हैं, उसको फर्स्ट ही मतलब सबसे पहला ट्रीटमेंट एज अ फर्स्ट ट्रीटमेंट क्यों ना ले लिया जाए। तो ये बात भी अच्छी लगी थी मुझे। तो ऐसी बहुत सारी बातें थीं जो कभी फ्यूचर वीडियो में मैं स्पेशली डिस्कस करूँगा कि मैंने Heller Myotomy क्यों कराई थी। ये तो सब सिर्फ मेरी रिकमेंडेशन है। अगर आप गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट से बात करेंगे, बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे होंगे आपको बोलेंगे कि अरे गारंटी है, नो प्रॉब्लम, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, कुछ नहीं है, ऐसा बोलेंगे। हालांकि ऐसा होता है, रिज़ल्ट अच्छा हो सकता है। कॉम्प्लिकेशन दोनों तरफ भी बराबर है। Heller Myotomy में भी Perforation हो जाती है, Heller Myotomy में भी गर्ड की प्रॉब्लम होती है, दोनों तरफ है। लेकिन मैंने आपको बता दिया, एक शर्ट का एग्जांपल मैंने दिया था, और एक मैंने ये कि सर्जरी को एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा क्योंकि कभी ना कभी तो सर्जरी कराएंगे। जब तक आप जवान हैं, जब तक आप यंग हैं, जब तक आप में कुव्वत है, आपकी हेल्थ अच्छी है, तब तक आप सर्जरी कराना सही है। एक दिन ऐसा आएगा कि आप बूढ़े हो जाएंगे, तब सर्जरी मुश्किल हो जाएगी, तब Pneumatic Balloon Dilation करवा लेना। अब अगला सवाल यही है कि किसके लिए बढ़िया है ये। जिसके लिए बढ़िया है वो भाई फिफ्टी, फिफ्टी ईयर्स ओल्ड जो है ना, जो पचास से ऊपर है बुज़ुर्ग, उनके लिए बढ़िया है ये, बेस्ट है उनके लिए। और एक कुछ औरतों के लिए भी बढ़िया होती है, और उन लोगों के लिए भी बढ़िया है कि जो सर्जरी कराने लायक ही नहीं है। डॉक्टर बोले कि नहीं सर्जरी आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी, सर्जरी आपके लिए सही नहीं है, मतलब सर्जन ही कह रहे हैं। भाई कोई दुकान पे आप जाते हैं और वो प्रोडक्ट, वो दुकानदार खुद कह रहा है कि ये चीज़ सही नहीं है, फिर तो आपको यकीन करना चाहिए। सर्जन अगर खुद बोल दे कि आपके लिए सर्जरी नहीं है, तो जाहिर सी बात है उस बंदे के लिए Pneumatic Balloon Dilation ही बेस्ट है। और एक उनके लिए भी बढ़िया है कि जो टाइप वन नहीं है। देखिए टाइप टू में ज़्यादातर Pneumatic Balloon Dilation सही रहता है, क्योंकि टाइप टू में इतनी ज़्यादा टाइटनेस नहीं होती है जितनी टाइटनेस यहाँ पे टाइटनेस ज़्यादा टाइप वन में होती है। टाइप वन में काफ़ी टाइटनेस होती है, लिक्विड भी जाना बंद हो जाता है। टाइप टू में इतनी नहीं होती है। तो दो तरह मैंने बता दी, एक तो अगर आप फिफ्टी से ऊपर हैं या सर्जन ने ही मना कर दिया आपको सर्जरी के लिए, या फिर अगर आप टाइप टू हैं तो आप Pneumatic Balloon Balloon Dilation करा लीजिए। लेकिन अगर आप टाइप वन हैं और जवान हैं, सर्जरी ही कराइए। फर्स्ट ट्रीटमेंट के लिए जा रहे हैं और सर्जरी कराना पॉसिबल है, सर्जन कह रहा है कि नो प्रॉब्लम है, आप करा लीजिए सर्जरी, तो सर्जरी कराइए मेरे हिसाब से, मेरा ओपिनियन है सिर्फ। बाकी जो डॉक्टर बोले, डॉक्टर मुझसे आगे हैं, डॉक्टर को मैं नकार नहीं सकता हूँ, मुझे हक नहीं बनता है क्योंकि मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, मेडिकल स्टूडेंट तक नहीं हूँ मैं। लेकिन जो भी मैंने आपको बताया है, मेरी बातों को अच्छे से देखिए, गौर कीजिए, और कुछ लिंक्स मैं दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप चेक कीजिए और अलग-अलग ओपिनियन लिए डॉक्टर से, ये नहीं कि बस एक ही पे विश्वास कर लिया। गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट से बात कर रहे हैं Pneumatic Balloon Dilation की, तो कम से कम तीन से बात कीजिए। जहाँ पे आप Pneumatic Balloon Dilation के लिए बात कर रहे हैं गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट से, वहीं सर्जन से भी बात कीजिए, किसी और से, अलग-अलग हॉस्पिटल से। इसलिए मैं कहता हूँ कि गवर्नमेंट में जाना सही रहता है क्योंकि वो उनको पैसे का कोई लालच नहीं होता, तो वो सही राय देते हैं एकदम। जिसको लालच ना हो वो सही राय देता है, और जिसको पैसा भी चाहिए, एक्सपीरियंस चाहिए, ये सब चाहिए, कुछ लालच में करेगा तो वो आपको लपेटेगा ही। कोई भी हो भाई, इंसान है ना, डॉक्टर से भी हर कोई इंसान है, हर कोई यही चाहता है। लेकिन जिनको कोई लालच ही नहीं है, जैसे खैर बात करेंगे फिर कभी, तो आप देखिए आपके लिए क्या बेस्ट है। बाकी कोई बात अगर मैं भूल गया हूँ, कोई रह गई ये बात, तो उसे कमेंट में आप पूछ सकते हैं, मैं बता दूंगा। और सोशल ग्रुप ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर हम बात कर सकते हैं। अब जो एक बचा हुआ है non-surgical method, जो कि बोटॉक्स इंजेक्शन है, उस पर जल्द वीडियो लेकर आऊँगा मैं, उस पर भी बात करेंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.